Hello friends और welcome in way on design. तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि sketchup के अंदर हमने एनिमेटर टूल और Fredo6 कैसे डाउनलोड किया, जो एनिमेशन के लिए यूज होता है। ओके, तो आज हम इस वीडियो में उस प्लगइन का यूज करके हम एनिमेशन करेंगे, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि जो प्लेटफॉर्म है हम इसको रोटेट करेंगे। ओके, तो वो कैसे करेंगे, तो चलते अपने यहाँ पे sketchup की ओर। और सबसे पहले मेरा एक यहाँ पे नीचे एक मटेरियल बाकी है, वो मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ, फिर अपने शुरू करते हैं। सॉरी, ये ग्रुप में था तो थोड़ी सी दिक्कत हो गई यहाँ पे अपने को। ये कलर बहुत ही अपने थोड़ा ब्लैक में डाल देते हैं। ओके ओके, सीन 1 पे चला जाऊँ। ओके, तो अब हम इसका एनिमेशन देने के लिए इस वाले को हम प्लेटफॉर्म को रोटेट करेंगे कार को, जो अक्सर आपने कहीं मूवी में नहीं तो आप यदि कभी शोरूम में गए हो तो आपने देखा होगा। ओके, तो 360 मूव कैसे करेंगे एक ही एक्सिस पे। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे इसका ग्रुप बनाना जरूरी है। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करके दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ से कर लेता हूँ मेक ग्रुप। ओके, तो यहाँ पे हमारा ग्रुप क्रिएट हो गया। अब यहाँ पे जो आपको Fredo6 यहाँ पे दिख रहा है, जो हमने पिछली बार इंस्टॉल किया था, यदि आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको Fredo6 animator यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। ओके, तो अभी मैं यहाँ पे करूँगा एनिमेटर क्लिप एडिटर पे क्लिक। ओके, जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ मेरे को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ से मैं न्यू फिल्म और यहाँ पे मैं नाम रख दूंगा, उसका रखूँगा कार रोटेट। ओके, और यहाँ से करूँगा क्रिएट फिल्म। यहाँ से करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट सीक्वेंस के अंदर यहाँ पे ब्लू कलर का आपको स्क्वायर दिख रहा है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से न्यू मूवमेंट पे क्लिक करूँगा। अभी यहाँ पे सेलेक्ट करने का आ रहा है, मैं इस पर क्लिक करके राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे करूँगा वन ग्रुप। ओके, आपको हमेशा ध्यान रखना आपके अंदर ग्रुप के अंदर होना चाहिए। और आपको दिक्कत यहाँ पे आपको ये होगी कि आप यहाँ पे सेलेक्ट नहीं कर पाओगे अच्छे से। यदि आप यहाँ पे करते हो तो यहाँ पे आपका जो भी है वो सेलेक्ट करना है आपको अच्छे से, कि ग्रुप यदि आपने जो लेटेस्ट कौन सा बनाया, यदि कंपोनेंट बनाया या ग्रुप बनाया उसको सेलेक्ट कीजिए। आप ग्रुप ही बनाए और जो सबसे लेटेस्ट हो उस वाले को सेलेक्ट करें। यहाँ से फिर मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा रोटेट का। ओके, यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे को ऐसा बता रहा है। तो मैं अप एरो क्लिक करूँगा और जो इसका सेंटर पॉइंट है, जो कि आपको यहाँ पे कुछ देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दिखा रहा है। यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है हमको, ओके कुछ नहीं। तो यहाँ पे आपको देखिए सेंटर बता रहा है, आप यहाँ से ऑर्बिट का यूज करके आप अपना सेंटर आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा सेंटर बता रहा है, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, ओके, और यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करके आपको ऐसे रोटेट कर लेना है। अभी आपको यहाँ पे रोटेट में आपको एंगल नीचे दिखा रहा है, मैं कीबोर्ड से यहाँ पे 360 एंटर कर लूँगा, ओके, तो मतलब ये हमारा मोमेंट हो जाएगा 360 मोमेंट। ओके, अब यहाँ पे आप देखते हैं कि यदि यहाँ से मैं प्ले करता हूँ, देखिए मैं आपको सीन 1 में ले जाता हूँ और यहाँ से यदि मैं प्ले करता हूँ, देखिए तो यहाँ पे अपना जो प्ले जो सेकंड है, जो ये जो एनिमेशन है वो 2 सेकंड के अंदर होगा। तो हम यहाँ से कर लेते हैं 5 सेकंड के आसपास। ओके, आप अपने हिसाब से 2 सेकंड कम और आप अपने हिसाब से ज़्यादा, यदि आप इसको 5 मिनट तक मूवमेंट करवाना चाहते हैं धीमे धीमे तो वो भी आप स्लोली स्लोली कर सकते हैं। ओके, तो अभी मैंने 5 सेकंड किया, तो यहाँ पे भी मैं प्ले करके देखूंगा। ओके, ये हो गया। इसके बाद में आपको क्या करना है, ये आपके हो जाने के बाद यदि आप चाहते हैं तो आप यहाँ से जाके, ओके, ये हो गया। इसके बाद में आप सीधा आपको यहाँ पे क्लिक करना है राइट के एरो पे, ओके, जो यहाँ पे आपको दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ओके, तो आपके सामने कुछ इस टाइप आ जाएगा। यदि आप चाहते हैं तो यहाँ से जो आपने जो सेव किया है वो यहाँ से सेव कर सकते हैं, और यदि आप सेव नहीं करना चाहते, अभी आप चाहते हैं कि ओके मेरे को सेव नहीं करना है, मेरे को फाइनल आउटपुट ही चाहिए, ओके, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, okay, generate a video the film, यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, फ्रेम रेट यहाँ पे 25 है, आपको 25 ही रहने देना है। यदि आपको इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज है तो आप इसको एडिट कर सकते हो। ओके, यहाँ पे आपको बता रहा डायमेंशन, यदि आपको जिस क्वालिटी के अंदर चाहिए उस क्वालिटी के अंदर आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको टेस्ट इमेज पे क्लिक करेंगे तो आपको बता देगा कि आपने जो डायमेंशन दिया है वो आपको एक इमेज के तौर पे कैसा बताएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप बता रहा है। तो मैं यहाँ से 1200 रखता हूँ। ओके, यहाँ के बाद में आपको यहाँ पे नेचुरल पे क्लिक है। यदि आपने वीडियो के अंदर, यदि आप वीडियो के अंदर भी कर सकते हैं रेंडरिंग विथ वीरे। यदि अभी मेरे को यहाँ पे वीडियो में नहीं करना क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता है इसके अंदर, तो यहाँ पे नेचुरल पे ही क्लिक करके रखूँगा। और यहाँ पे मैं भी यहाँ पे जनरेट वीडियो पे क्लिक करूँगा। ओके, तो वीडियो जनरेट यहाँ पे आपको बता रहा है। ओके, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आपको जो बता रहा है, यहाँ पे नेचुरल बता रहा है, यहाँ पे वीडियो टाइम बता रहा है जो 5 सेकेंड का है। रिमेनिंग मतलब 4.8 सेकेंड अभी तक आपका एनिमेशन बाकी है। जो टोटल फ्रेम है यहाँ पे वो 126 है। रिमेनिंग मतलब आपकी 116 फ्रेम अभी, 115 फ्रेम अभी भी बाकी है आपकी। ओके, इलेफ्ट टाइम यहाँ पे मतलब आपको टाइम बता रहा है सेकेंड के अंदर। ओके, यहाँ पे प्रोसेसिंग फ्रेम हो रही है। ओके, तो आपको यहाँ पे मतलब जो वीडियो मिलेगा वो आपको एक वीडियो नहीं मिलेगा। आप यहाँ पे लिखा हुआ भले हो कि वीडियो मिलेगा आप, पर यहाँ पे आपको वीडियो नहीं मिलेगा। आपको यहाँ पे इमेज सीक्वेंस प्रोसेसिंग, ये जो फ्रेम आपको दिख रहा है, आपको बहुत सारी इमेज मिलेगी एक फ्रेम के तौर पे। जैसे जैसे अभी जो मूवमेंट कर रहा है वैसे वैसे ये एक फ्रेम क्रिएट है। तो फ्रेम आपके पास एक काफ़ी सारी फ्रेम आपके पास हो जाएगी। ओके, तो फ्रेम से हम वीडियो बनाएंगे, मतलब फ्रेम को कन्वर्ट करके हम वीडियो बनाएंगे। बहुत ही सिंपल है, कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। तो सबसे पहले अपने इसको होने देते हैं, तब तक मैं यदि वीडियो लंबा हो जाएगा तो मैं यहाँ से थोड़ा सा स्किप कर लेता हूँ। ओके, तो जैसे ही ख़त्म होगा आपके सामने यहाँ पे मिलेगा image sequence save and exit. यहाँ पे आप सेव एंड एग्जिट पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो फाइल है वो सेव हो गई है। ओके, तो जो सेव हुई है उस फोल्डर का नाम है जी और फाइल्स के अंदर एनिमेटर वीडियो। ओके, तो मैं यहाँ से अभी इसको कर देता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ से भी करूँगा इसके सबको यहाँ से क्लोज और यहाँ पे कर लेता हूँ नो। ओके, फिर यहाँ पे जैसे मैं आपको बताऊँ टेम्परेरी एग्जिट यस कर लूँगा मेरे को। ओके, फिर जो भी मैंने आपको जो बताया था कि एक फोल्डर आपके सामने आएगा, वो ये फोल्डर यहाँ पे क्रिएट हो चुका है 360। और यहाँ पे आप देखेंगे तो जो 5 सेकेंड का वीडियो था उसके अंदर 126 अपने को इमेज मिले हैं। ओके, तो इस इमेज से हम करेंगे वीडियो क्रिएट। देख सकते हैं आप, मैं यहाँ से भी इमेज को एक सीक्वेंस वाइज स्पीड में जैसे भगाता हूँ तो कुछ इस टाइप अपने को वीडियो देखने को मिलेगा। देख सकते हैं।
ओके, तो ये आपने देखा। ओके, तो इसका जो इमेज का जो वीडियो है वो हम बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसमें हम यूज करेंगे एक सॉफ्टवेयर का जिसका नाम है फोटोशॉप। ओके, तो आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए video and tips and tricks आप सीख सकें। ओके, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.